लहसुन और शहद एक बहुत ही पुरानी दवा है, जिसे बड़े-बड़े रोगों को दूर करने के लिए खाया जाता था। अगर आप हर वक्त बीमार रहते हैं और थकान की वजह से आपका मन किसी काम में नहीं लगता तो इसका साफ मतलब है कि आपका इम्यून सिस्टम अगर इम्यून सिस्टम कमजोर हो जाता है तो इनसान को सोतरह की बीमारियां घीर लेती हैं। पर क्या आप जानते हैं कि लहसुन और शहद को एक साथ मिला कर खाने से ये एंटिबाउटिक का काम करते हैं। यह एक प्रकार का सूपर फूड है। इसे बानने के लिए जाती दो रिंट तीन बड़ी लहसुन की कली को हलका सा दबा कर कूट लीजिए और फिर उसमें शुद्ध कच्ची शहद मिलाएं। इसे कुछ देर के लिए ऐसे ही रहने दीजिए जिससे लहसुन में पूरा शहद समा जाए। फिर इसे सुबह खाली पेट साथ दिनों तक खाए और फिर देखिए कमाल। हमेशा कच्चे और शुद्ध शहद का ही प्रयोग करें क्योंकि यह कॉलेस्ट्रॉल को कम करने के मदद करता है। साथ ही इसे खाने से वजन भी कम होता है। अब आईए जानते हैं कच्ची लहसुन और शुद्ध शहद खाने के लाब। प्रतिरो इस मिश्रन को खाने से हृदय तक जाने वाली धमनियों में जमा वसा निकल जाता है जिससे खून का प्रवाह ठीक प्रकार से हृदय तक पहुँच पाता है। इससे हृदय की सुरक्षा होती है। गले की खराश दूर करें। इस मिश्रन को लेने से गले का संक्रमन दूर ह क्योंकि इसमें anti-inflammatory गुन है। यह गले की खराश और सूजन को कम करता है। डायरिया से बचाए। अगर किसी को डायरिया हो रहा हो तो उसे इसका मिश्रन खिलाएं। इससे उसका पाचन तंत्र दुरुस्त हो जाएगा और पेट के संक्रमन मर जाएंगे। सर्दी जुखाम से राहत दिलाए। इसको खाने से सर्दी जुखाम के साथ साइनस की तकलीफ भी काफी कम हो जाती है। यह मिश्रन शरीर की गर्मी बढ़ाता है और बीमारियों को दूर रखता है। फंगल इंफेक्शन से बचाए। फंगल इंफेक्शन शरीर के कई भागों पर हमला करते हैं लेकिन एंटी बैक्टीरियल गुनों से भरा यह मिश्रन बैक्टीरिया को खतम करके शरीर को बचाता है। डीटॉक्स यह एक प्राकृतिक डीटॉक्स मिश्रन है जिसे खाने से शरीर से गंगी और दूशित पदार्थ बाहर निकलता है।